दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि voter card को Aadhaar card से लिंक कैसे किया जाता है। एक अगस्त 2022 से ये लागू कर दिया गया है। अब आप अपने वोटर आई कार्ड को Aadhaar card के साथ लिंक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बने रहिए, आपको काफ़ी डिटेल के साथ इस वीडियो में जानकारी मिलेगा किस तरह से voter card को Aadhaar card के साथ लिंक किया जाता है। वोटर आई कार्ड को Aadhaar card के साथ लिंक करने के लिए आपको प्ले स्टोर में आना है। यहाँ पे आप सर्च करेंगे वोटर हेल्पलाइन और ये एप्लीकेशन आपको खुलेगा। तो यहाँ पे आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो इंस्टॉल होने के बाद इसको आप ओपन कर सकते हैं। उसके बाद कुछ इस तरह का आपका लोगो खुलेगा वोटर हेल्पलाइन। तो इस पेज पे आ जाएंगे तो इस बॉक्स को क्लिक करेंगे और आप जो है नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे भाषा सेलेक्ट करने के बाद गेट स्टार्ट पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको बहुत सारा ऑप्शन दिया जाता है। तो यहाँ पे वोटर रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे इलेक्टोरल ऑथेंटिकेशन फॉर्म सिक्स बी पर यहाँ पे क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे लेट्स स्टार्टेड पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे, कोई भी मोबाइल नंबर इंटर कर सकते हैं जिसमें ओटीपी आ जाए। तो जैसे ही मोबाइल नंबर इंटर करेंगे इसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे इंटर कर देना है। ओटीपी इंटर करने के बाद आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद अगर आपको वोटर आई कार्ड है तो यस वाले पे क्लिक करेंगे, अगर आपको वोटर आई कार्ड नहीं है तो नो वाले पे क्लिक करेंगे। तो मेरे पास वोटर आई कार्ड है इसीलिए हम यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे voter I card का आपको नंबर इंटर करना पड़ेगा। नंबर कहाँ पे मिलेगा आपको साइड में चित्र दिखाया गया, वहाँ से आप ले सकते हैं आप अपने voter I card का। इसके बाद यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट करना पड़ेगा, जिस भी स्टेट में रहते हैं वो स्टेट यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं फैक्ट डिटेल्स पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलता है और नीचे में एक प्रोसीड वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जो भी आपका voter I card में डिटेल होगा, नाम, डेट सारा यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आधार नंबर इंटर करना है, तभी आप voter card के साथ आधार को लिंक कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे आधार डिटेल्स पे यहाँ पे क्लिक करके आधार नंबर यहाँ पे इंटर करते हैं। आधार नंबर इंटर करने के बाद इस बॉक्स पे आप क्लिक करेंगे और जैसे ही बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो आपको एक फ़ोटो Aadhaar card का अपलोड करना पड़ेगा। अगर आप नहीं चाहते हैं फ़ोटो अपलोड करना तो इस बॉक्स पे आप क्लिक मत कीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक नहीं करते हैं और आपको बॉक्स पे क्लिक नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर, उसके बाद ईमेल एड्रेस, उसके बाद यहाँ पे प्लेस ऑफ एप्लीकेशन। तो प्लेस ऑफ एप्लीकेशन में आप अपना गांव का भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ डिटेल आएंगे कंफर्मेशन के लिए, तो कंटिन्यू वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो है voter card के साथ Aadhaar card को लिंक कर दिया गया है। तो इस तरह से आप अपने voter card को Aadhaar card के साथ लिंक कर सकते हैं। इसके बाद आपको एक रेफरेंस नंबर दिया गया है, तो आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेके।
रख सकते हैं। ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे स्टेटस जानने के लिए आपका Aadhaar card link हुआ है या नहीं हुआ है, तो थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन ऑफ स्टेटस है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो आपको रेफरेंस नंबर मिला है तो वो रेफरेंस नंबर यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि voter card के साथ Aadhaar card link हुआ है या नहीं। इस तरह से आप अपने voter card को Aadhaar card के साथ लिंक कर सकते हैं। अगर वीडियो में जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं। अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो comment करके बता सकते हैं। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।